Hello students, my name is Puneet Dogra, welcome to Study Khazana. आज सीक्वेंस एंड सीरीज स्टार्ट करेंगे। चैप्टर नंबर 9 है एनसीईआरटी का, everybody knows about it. Chapter important है, बढ़िया है, अच्छी वेटेज का रहता है स्कूल में। एक क्वेश्चन एग्जाम में आता ही आता है, एंट्रेंस के लिए बहुत बढ़िया चैप्टर है एंट्रेंस एग्जाम के लिए। अगर एनडीए का एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हो, जिस पे मैं सबसे ज़्यादा फोकस करता हूँ, जिसके लिए मैं क्लासेस भी लेता हूँ face to face and all, इस तरीके की क्लासेस, ऑनलाइन क्लासेस भी होती हैं, तो उसमें तो सर ये अच्छे वेटेज का रहता है। 120 क्वेश्चन में से सर 4-5 क्वेश्चन इसके रहते हैं। 120 क्वेश्चन बहुत क्वेश्चंस होते हैं सर, और उसमें से 4-5 क्वेश्चंस आना बहुत बड़ा बात होता है, बहुत बड़ी बात होती है। तो आप लोग ढंग से पढ़ेंगे इस चैप्टर को, बढ़िया चैप्टर है। हर एक तरीके के एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जाता है, कॉमर्स के एंट्रेंस एग्जाम से लेकर साइंस के एंट्रेंस एग्जाम तक हर एक जगह पर ये चैप्टर यूज होना ही होना है, आना ही आना है, ठीक है। इसके अंदर दो चीजें आपने पढ़नी है। First one is AP. AP वही है जो आप पढ़ के आए हो किसमें, इलेवेंथ, टेंथ क्लास में, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के बारे में मैं याद दिला दूं, A one, A two, A three, dash dash A N. ये एपी में तब कहलाता था जब कॉमन डिफरेंस सेम होता था, और common difference is always equals to A two minus A one, A three minus A two, A four minus A three. मतलब हर बाद वाली टर्म में से जस्ट पहले वाली टर्म माइनस कर दो, आपको पता लग जाएगा what is the common difference. यही पढ़ते थे, ठीक है। इसके बाद आता था nth term, A plus N minus one into D. Like मैंने बोला कि 10 टर्म्स हैं तो A plus nine D is the formula, ठीक है। एन टर्म हो गया, डी हो गया, है ना। अभी बात करते हैं, एन टर्म निकल गया, डी निकल गया, आ क्या रह गया, हम्म ठीक है, S N. S N is always equals to N by two, two A plus N minus one into D, या फिर N by two A plus L. L मतलब लास्ट टर्म, लास्ट टर्म मतलब एन टर्म, ठीक है। ये हमारा एस एन का फॉर्मूला होता था। शायद आप लोगों ने अर्थमेटिक मीन नामक प्राणी टेंथ में ना पढ़ा हो, कुछ टीचर्स कराते हैं, सारे नहीं कराते, गलत कोई भी नहीं है अगर वो आपको नहीं कराता तो, क्योंकि ये इलेवेंथ में ही पूछा जाता है, ट्वेल्थ में नहीं, इलेवेंथ टेंथ में नहीं पूछा जाता। अर्थमेटिक मीन इसको बोलते हैं अर्थमेटिक मीन। इसके बारे में मैं अगले पेज पर डिस्कस करूंगा, पहले आप इतना कॉपी कर लो, ठीक है। बढ़िया चैप्टर है, अच्छा चैप्टर है, वेटेज अच्छी रहती है हर स्कूल में, प्राइवेट स्कूल के ऊपर देखो इलेवेंथ में जजमेंट करके बता नहीं सकते कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का आएगा, बट प्राइवेट, क्योंकि हर प्राइवेट स्कूल का अपना क्राइटेरिया, हर गवर्नमेंट स्कूल, गवर्नमेंट स्कूल का तो नहीं है, गवर्नमेंट स्कूल में कॉमन होता है तो दस नंबर तक का ये चैप्टर आता है, दस मार्क्स का तक का तो चैप्टर है जो गवर्नमेंट स्कूल वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बता रहा हूँ। सौ में से दस नंबर का तो है, दस परसेंट की वेटेज लेके बैठता ही है चैप्टर। तो बढ़िया तरीके से पढ़ना, पास या फेल सब कुछ करा सकता है आपको चैप्टर, ठीक है ना। चैप्टर भी बढ़िया है, टोटल पांच एक्सरसाइज है मिसलेनियस को मिला के, बट पहली तो करनी भी नहीं है, चार ही करनी है आपको। देखिए अर्थमेटिक मीन एम से इसको डिनोट किया जाता है जनरली। हम बोलते हैं if ABC are in AP, अगर एबीसी एपी में है तो that's why B is equals to A plus C upon two. B is called arithmetic mean, B not two B, two B को नहीं बोलते हैं, टू का कुछ बच्चे ऐसे लिखते हैं टू बी बराबर A plus C, two B is not arithmetic mean, two B नहीं है, B is the arithmetic mean, ये चीज ध्यान रखनी है, ठीक है ना। बी जो है वो हमारा अर्थमेटिक मीन है। इसके बाद अगर मैं आपको बोलूं ये आया कैसे, तो आप कह सकते हो कि कॉमन डिफरेंस के थ्रू बी माइनस ए बराबर सी माइनस बी। कैसे? कॉमन डिफरेंस, दोनों कॉमन डिफरेंस है ना भाई, हर बाद वाली टर्म में से पहले वाली टर्म माइनस कर दी, बी को उधर ले गए, B plus B is equals to C plus A, तो आप कह सकते हो two B is equals to A plus C और B is equals to A plus C by two, यानी हर बीच वाली टर्म जो है वो डबल ऑफ अदर टर्म्स होगी, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना है, ठीक है। आप इसे लिख लो, उसके बाद हम लोग बात करेंगे अर्थमेटिक मीन के और भी चीज़ों पर जो कि एनसीईआरटी में अवेलेबल नहीं है बट आपके एंट्रेंस एग्जाम में यूज हो सकता है। लिख लो पहले इसको। देखिए अगर मान लो बहुत सारी टर्म है उनका अर्थमेटिक मीन निकालना है तो arithmetic mean of nth term a one plus a two plus a three dash dash a n divide by n. This is the arithmetic mean of nth term. Nth term का अर्थमेटिक मीन होता है ये। एक्चुअली अर्थमेटिक मीन मतलब मीन ही है, एवरेज है। और एवरेज क्या होती थी किसी भी टर्म का, सबका सम कर देंगे divide by number of terms, वही है ये, n is the number of terms, तो वही है, कुछ फर्क नहीं है, एवरेज ही है ये। तो arithmetic mean of nth term आप ऐसे निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
और कोई मीन के लिए, सॉरी, और कोई एपी के लिए फॉर्मूला नहीं पढ़ना है। पहली दो एक्सरसाइज जो है वो एपी पे है, थर्ड एक्सरसाइज आपकी जीपी पर है, फोर्थ एक्सरसाइज आपकी स्पेशल सीरीज पर है, और एक एक्सरसाइज और आएगी इसके अंदर आपकी, और वो एक्सरसाइज आपकी होगी सप्लीमेंट्री पार्ट इन्फाइनाइट जीपी, ठीक है, और उसके बाद मिसलिनियस, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम लोग करते हैं स्टार्ट, 9.2 से करेंगे, 9.1 नहीं टच करेंगे हम। 9.2 is very easy exercise, 9.1 is very easy, 9.2 is also. Question number first कहता है find the sum of odd integer from 1 to 2001। एक से लेकर 2001 तक के बीच के जितने इंटीजर हैं उनका सम निकालना है सर, ऑड वाले। एक तीन पाँच सात डैश डैश 2001। सर एस एन निकालने के लिए आपके पास एन होना चाहिए, जो कि है नहीं आपके पास। आपके पास फर्स्ट टर्म है, आपके पास कॉमन डिफरेंस है, बट आपके पास नंबर ऑफ टर्म्स नहीं है, क्योंकि S N is equals to N by two two A plus N minus one into D, या फिर N by two A plus L. तो किसी भी तरीके से आपको एन तो निकालना ही निकालना है। This is called N term. N term is equals to A plus N minus one into D. याद है ये बातें टेंथ क्लास का। One plus N minus one into D, common difference is two, तो दो हज़ार is equals to N minus one into two, two से टू कैंसिल, एक हज़ार, और एन इज इक्वल्स टू एक हज़ार एक, एक हज़ार एक टर्म्स होंगे, नंबर ऑफ टर्म्स। अब एस एन बाई टू निकालते हैं, S N is equals to N by two A plus L. N की वैल्यू कितनी है एक हज़ार एक डिवाइड बाई टू, ए की वैल्यू कितनी है one plus last term is दो हज़ार एक, एक हज़ार एक डिवाइड बाई टू इंटू दो हज़ार दो, फिर ये कट गया एक हज़ार एक को मल्टीप्लाई करना है आपस में एक दूसरे के साथ, तो ये आएगा एक हज़ार एक इंटू एक हज़ार एक। खुद कर लेना यार इसको, तो कैलकुलेशन, कैलकुलेशन तो खुद कर ही सकते हो, है ना, कॉपी कर लो फटाफट से। क्वेश्चन नंबर सेकंड करेंगे, साथ साथ कर सकते हो अभी दो तीन क्वेश्चन आप मेरे साथ साथ, क्योंकि ये क्वेश्चन जो हैं ये क्वेश्चन आप लोग बहुत इजी क्वेश्चन हैं, आराम से कर सकते हो मेरे साथ साथ, कोई प्रॉब्लम नहीं है इनके अंदर। धीरे धीरे लेवल बढ़ता जाएगा, टेंथ क्लास वाले हैं तो सारे, है ना। Question number second, find the sum of all natural numbers lying between 100 and 1000। All natural number lying between 100 and 1000। Sum of natural number multiple of 5। देखिए 100 एंड 1000 के बीच के नंबर, यानी 100 और 1000 are not included in this case. 100 और 1000 इंक्लूड नहीं होगा क्योंकि उसने बोला है बिटवीन है नंबर्स, ठीक है, बीच, बिटवीन मतलब बीच में, 105, 110, 115, 120, नाइन नाइन्टी फाइव। फिर आपको एन एट टर्म नहीं पता है, इनका सम निकालना है, आप एन एट टर्म का फॉर्मूला लगाएंगे, a plus n minus one into d, nine ninety five is equals to एक सौ पाँच plus n minus one into d यानी पाँच, ये माइनस होएगा तो पाँच में से पाँच गए zero, nine, eight ninety is equals to n minus one into पाँच, पाँच से काटा, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव एट ज़ा forty, n is equals to one seventy nine. ठीक है, एन निकल गया। अब S n is equals to n by two, two a plus n minus one into d, तो one seventy nine divide by two, दो सौ दस plus one seventy eight into पाँच, ये आठ सौ नब्बे होता है, क्योंकि मैंने पाँच से इसको काटा था वन सेवेंटी एट पे, तो क्लियर मैंने यहीं से देख लिया। जीरो नौ और एक दस, ग्यारह, ग्यारह सौ और इसको डिवाइड कर लेना, ठीक है, मल्टीप्लाई कर देना, आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये एस एन निकल जाएगा। कॉपी कर सकते हो इसको। क्वेश्चन नंबर थर्ड कॉपी नहीं करेंगे, है ना, पहले आप लिख लो इसको फिर बताता हूँ। क्वेश्चन नंबर थर्ड पहले समझेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, पहले जो जो बातें लिखी हुई हैं पहले उतना लिख लो बस, उसके बाद नहीं करना। In an AP the first term is two, okay, and the sum of first five term, sum of first five is the one fourth of sum of next five term. यहां पर आके थोड़ा सा हमारे को प्रॉब्लम हो जाता है। देखिए नेक्स्ट फाइव टर्म्स आप डायरेक्ट कभी नहीं निकाल सकते, मैं आपको ये भी बता दूं। Sum of first five is terms is one fourth of one fourth of sum of next five terms. A one, A two, A three, A four, A five, A six, A seven, A eight, A nine और ए टेन। ये क्वेश्चन है। Sum of first five term is one fourth of this, इस पूरे का वन फोर्थ है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर मैंने इस पूरे में से, अगर मेरे को sum of next five term चाहिए, ये सारी चाहिए, मेरे को चाहिए ये सारी, A one, A two, A three, A four, A five, A six, A seven, A eight, A nine, A ten. कहता है sum of first five terms is one fourth of next five term, इनका वन फोर्थ है। अगर मैं इस पूरे में से, इस पूरे पार्ट में से इतना पार्ट माइनस कर दूं, हटा दूं, तो नेक्स्ट फाइव टर्म्स आ जाती हैं। नेक्स्ट फाइव टर्म्स निकालने का और कोई तरीका नहीं है, आप डायरेक्ट नहीं निकाल सकते। Sum of first five terms is equals to one fourth of S ten minus S five. क्यों? एस टेन मेरा ये पूरा हो गया यहां से लेकर यहां तक, हो गया एस टेन। एस टेन में से अगर मैं निकाल दूं एस फाइव, एस फाइव यहां से माइनस कर दिया जाए, एस टेन में से एस फाइव को माइनस कर देते तो ये पार्ट आ जाएगा मेरा, यही मुझे निकालना है। एस फाइव, पहले इसका रिलेशन देख लेते हैं, चार को ले गया मल्टीप्लाई में, S ten minus S five, five S five is equals to S ten. S ten एक गुटखा आता है, पता है आपको, बहुत गंदा सा है ना, देखा है मैंने कई बार, तो इसलिए बोल रहा था एस टेन। तो five S five is equals to S ten. अब कॉमन डिफरेंस आपको टू दिया हुआ है, निकालना क्या है आपको, show that twentieth term is minus one one two, twentieth term, common difference चाहिए या नहीं, इसको सॉल्व करते हैं, कॉमन डिफरेंस निकालेंगे। कॉमन डिफरेंस निकालने के लिए five, five by two, two A plus four D, N minus one into D होता है ना, इतना तो अब आप कर ही सकते हो, पूरा टेंथ आप एपी करके आए हो, आसान लगता था सबसे chapter. Ten by two, two A plus two A plus N minus one into D, nine D. Two से टू काट दो, फाइव से फाइव काट दो, ये हो जाएगा दस ए प्लस बीस डी इज इक्वल टू चार ए प्लस अट्ठारह डी। भाई गिवन है ए इक्वल टू टू है, तो twenty plus twenty D is equals to eight plus eighteen D, तो ये हो जाएगा टू डी। भाई डी को इधर ले गया एक side, eight minus twenty that is equals to minus बारह, तो डी मेरा कितना आ गया माइनस सिक्स, डी मेरा माइनस सिक्स है। अब मुझे निकालना क्या है, मुझे प्रूव करना है ट्वेंटी एट टर्म इज माइनस एक सौ बारह, ठीक है। तो twenty eight term is equals to A plus nineteen D, ये चीज़ पता है सबको। ए कितना है टू प्लस नाइनटीन डी की वैल्यू कितनी है minus six, two minus one one four that is equals to minus one one two, ठीक है। ए ट्वेंटी, ए ट्वेंटी निकल गया, ठीक है ना, समझ में आ गया कैसे करना था। कॉपी कर सकते हो आप इसको यहां से, ये डायग्राम बनाओगे आप ही के लिए सहूलियत रहेगी।
देखिए हाउ मेनी टर्म्स, कहता है कितनी टर्म्स हैं to give the sum minus twenty five, minus पच्चीस जो है वो आपको देगी, ठीक है ना, ये चीज बोली है। ए हो गया माइनस सिक्स, डी हो गया eleven by two minus minus six, eleven by two plus बारह, सॉरी बस प्लस छः, तो कॉमन डिफरेंस निकाल रहे थे ना, हाँ ठीक है, तो दो ग्यारह प्लस बारह यानी थर्टी थ्री बाई टू। पहली टर्म थी माइनस छः, दूसरी माइनस इलेवन बाई टू है, मैं वही कहूँ तो वन बाई टू आएगा, ठीक है, कॉमन डिफरेंस आया वन बाई टू। अब बोला है कि कितनी नंबर ऑफ टर्म्स होंगी, एस एन दे रखा minus twenty five, N by two, two A plus N minus one into D, तो ये हो जाएगा मेरा माइनस बारह plus one by two N minus one by two is equals to minus पचास इंटू एन, ऐसे कर लिया मैंने। एलसीएम ले लिया टू, माइनस बारह प्लस एन, ओ सॉरी चौबीस होगा ना ये तो, और माइनस वन और ये एन, ठीक है भाई। अब फिर टू को ले गए तो minus twenty four N plus N square minus N is equals to minus सौ, तो ये हो जाएगा एन स्क्वायर माइनस एन और plus eighty four, eighty six, इससे एन की वैल्यू निकाल लेना, बात खत्म। अरे यार ये टू उधर जाना तो सौ ठीक तो है, हम्म, पर ये पच्चीस होना है, अब हो जाएगा आराम से, तो पिचहत्तर, N square minus N plus पिचहत्तर इक्वल टू जीरो, ठीक है ना। तो माइनस पच्चीस एन, यहाँ गड़बड़ी हुई है कोई कैलकुलेशन मेरी, एक बारी रुक जाना जरा, कैलकुलेशन में कहीं गल-, गड़बड़ करी है मैंने, वैल्यू ठीक लिखी है, ओके, ये अगर अंदर जाएगा तो ये होगा एन स्क्वायर और ये माइनस पच्चीस एन होगा ना, ये यहाँ मल्टीप्लिकेशन में गलती करी है मैंने, ये हो जाएगा एन स्क्वायर माइनस पच्चीस एन इज इक्वल्स टू माइनस सौ, तो एन स्क्वायर माइनस पच्चीस एन प्लस हंड्रेड बराबर जीरो, ठीक है। तो एन स्क्वायर माइनस बीस एन माइनस पाँच एन प्लस हंड्रेड बराबर जीरो, तो ये हो जाएगा एन इज इक्वल्स टू बीस और एन इज इक्वल्स टू पाँच, ठीक है ना, दोनों। बट ये पॉसिबल नहीं है पाँच, क्योंकि नहीं पाँच पॉसिबल है, क्यों नहीं है, दोनों पॉसिबल है, एन इक्वल टू पाँच और एन इक्वल टू बीस। अब बच्चों को डाउट रहता है कि सर ऐसा कैसे पॉसिबल है कि बीसवें नंबर वाली टर्म का जो सम है वो भी माइनस पच्चीस होगा और पांच टर्म का जो सम है वो भी माइनस पच्चीस होगा। देखो ये तो आपने लिख लिया, इसको समझना। जैसे मैंने बोला माइनस पाँच, माइनस चार, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पूरी टर्म है। यहां से लेकर यहां तक का सम कितना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच टर्म है। एस फाइव का सम कितना है भाई, देखो पाँच चार नौ, नौ और पाँच चौदह, माइनस चौदह, ठीक है। और एस सिक्स तक भी माइनस चौदह है भाई, एक टर्म ये वाली जीरो वाली, अच्छा ठीक है। अब अगर मैं बोलूं, ध्यान से सुनना अब मैं जो बोल रहा हूं, मैंने बोला कि आप सम देखना, सम यहां से लेकर यहां तक का सम कितना है, पांच तक का सम कितना है भाई, जीरो। एस दस इज इक्वल्स टू जीरो है कि नहीं है, जीरो है ना। तो बात ये होती है कि जो सम आता है ना उसकी बात हो रही है, नेगेटिव और पॉजिटिव कट जाते हैं। जैसे एस बीस तक का जो सम होगा ना, एस पांच तक का जो सम है वो है अपना माइनस पच्चीस, तो एस सिक्स से लेकर जो बीस तक का सम होगा वो जीरो आ रहा होगा। क्यों? क्योंकि नेगेटिव नंबर कुछ और कुछ पॉजिटिव नंबर उसको जीरो बना रहे होंगे, इसलिए होता है ये, ठीक है ना, ये चीज ध्यान रखना, तो और कुछ नहीं है, ठीक है। तो चार क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं, पांचवा हमें करना है। तो पांचवा क्वेश्चन देखिए, अच्छा क्वेश्चन है काफी। एपी में मैंने जैसा कि आपको बताया था, एपी जीपी के क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ढंग से पढ़ लेना इनको। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ अगर मैं निकालूं तो what is question number fifth, देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ इज, एक सेकेंड, 9.2 क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, हाँ कहता है in an AP pth term is one by Q, pth term is one by Q and qth term is one by P, then find the, आगे क्या बोलता है देख लीजिए, पढ़ लीजिए।
आगे कह रहा है बड़े आराम से हमें find the sum of first P Q term, sum of first P Q terms हमें निकालना है। अब हमें नहीं पता sum of first P Q terms क्या होगा, हमें क्या करना है, पी क्यू टर्म्स का सम निकालना है। अब ए पी दे रखा है, ए क्यू दिया हुआ है। यार एक चीज क्लियर है कि एस पी और, अ, सॉरी ए पी और ए क्यू की बात हो रही है यहाँ पे, तो अगर मैं फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस निकाल लूं तो मेरा सारा काम बन जाएगा। ये चीज समझ रहे हो ना, मेरे पास फर्स्ट टर्म है ना मेरे पास डी है, तो क्या दिक्कत है, A plus P minus one into D बराबर one by Q, A plus Q minus one into D बराबर वन बाई पी। जिन बच्चों ने टेंथ क्लास में ये क्वेश्चंस करे हैं, ये क्वेश्चन कर चुके हैं, जिन्होंने मेरे पास पढ़े हैं वो उन्होंने ये क्वेश्चंस करे होंगे, क्योंकि जो मैंने पढ़ाया उसके अंदर मैं ये पार्ट पढ़ाता हूँ, मतलब मैं तो टेंथ नहीं पढ़ाता हूँ, जो मेरे यहाँ पे फैकल्टीज हैं उनको मैं ये क्वेश्चंस करवाने के लिए देता हूँ कि भाई ये इस तरीके के क्वेश्चन आपको करवाने हैं किसी भी सूरत में, किसी भी हाल में। ये चीज़ समझ रहे हो। तो ये क्वेश्चन हमने उस टाइम भी किया था, अगर आपको थोड़ा सा ध्यान हो तो। ए से ए कैंसिल माइनस, फिर ये हो जाएगा P minus one D minus Q minus one D is equals to one by Q minus one by P. अभी क्या करो, कुछ नहीं करना, इसका एलसीएम लेना है पी क्यू, ठीक है भाई, पी माइनस क्यू, यहां से डी ले लिया कॉमन, क्या बचेगा पी माइनस वन, फिर माइनस क्यू माइनस वन, ठीक है भाई। अब डी ऐसे का ऐसा, P minus one minus Q plus one, ये कैंसिल हो गया, पी माइनस क्यू,
सर कैंसिल करना वो इनको।
ये D into P minus Q is equals to P minus Q upon one by P Q, ये कैंसिल, तो डी मेरा हो जाता है वन अपॉन पी क्यू। मेरा कॉमन डिफरेंस आ गया। अब मुझे निकालनी है फर्स्ट टर्म। अगर मेरा कॉमन डिफरेंस और फर्स्ट टर्म दोनों निकल जाते हैं तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आगे। एक चीज क्लियर है, A plus P minus one into D, D मतलब वन बाई पी क्यू बराबर वन बाई क्यू, ठीक है भाई। अभी अपन ने क्या किया, A plus one by P Q को अंदर लेके गए दोनों के साथ, तो ये हो गया one by Q minus one upon P Q is equals to one by Q, ये cancel, A is equals to one upon P Q, A निकल गया, कॉमन डिफरेंस निकल गया, ए निकल गया और कॉमन डिफरेंस निकल गया। मेरे पास ए भी अवेलेबल है और मेरे पास कॉमन डिफरेंस भी अवेलेबल है, दोनों चीजें मेरे पास अवेलेबल है। ए मेरे पास अवेलेबल है, कॉमन डिफरेंस मेरे पास अवेलेबल है। अब मैं क्या करूंगा, मैं निकालूंगा S P Q. S P Q मतलब sum of first P Q terms. अब sum of first P Q terms निकालने के लिए आपको कुछ नहीं करना, एक सिंपल से फॉर्मूले का यूज करना है। दैट इज इक्वल्स टू, एक सेकंड रुकेंगे, देखिए that is equals to N by two, two A plus N minus N क्या है यहाँ पे, पी क्यू है। अब कुछ नहीं करेंगे, वैल्यू डालेंगे भाई, अपने को प्रूफ तो नहीं करना था ना एस पी क्यू टर्म, करना है भाई, करना है proof. S P Q is equals to निकालना नहीं है, one by two P Q plus one, ये प्रूफ करना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं हो तो कर देंगे हम लास्ट में। P Q by two, two A यानी one by P Q plus P Q minus one into one by P Q, ठीक है, इसको लेके जाएंगे अंदर, ठीक है, ये हो जाएगा two by P Q, P Q by two plus P Q minus one divided by P Q, ठीक है, ये हो जाएगा एलसीएम में P Q two plus P Q minus one P Q by two. अभी ये कट गया, देखिए, है ना, कट गया, कोई दिक्कत तो नहीं है। ये बच गया मेरा one by two P Q plus one, ये मेरा प्रूव हो गया जो मुझे प्रूव करना था। तो मतलब बेसिकली कहानी सिर्फ सिंपल है, अगर आपको फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस मिल जाए तो आप सब कुछ कर सकते हो, और सारी कहानी फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस की ही है। अगर आप इस चीज को समझो, आप लोगों से मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा, कोई भी क्वेश्चन आ जाए, चाहे वो एपी का हो चाहे जीपी का, जीपी तो अभी आपको पता नहीं क्या होती है, बट जीपी हम अगले एक्सरसाइज में पढ़ेंगे। जब जीपी आप पढ़ेंगे तो आप इस चीज का ध्यान रखेंगे कि अगर आपने फर्स्ट टर्म या कॉमन डिफरेंस निकाल लिया, अगर आपने ये दोनों चीजें निकाल ली तो आपसे कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं होने वाला। ये चीज समझ रहे हो मेरी बात, ठीक है। फटाफट से लिख लो इसे, फटाफट से कॉपी कर लो, फिर आगे करते हैं भाई। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स करने वाले हैं हम, that is also very very important question. Important क्या है ये तो एग्जाम में मतलब हिंट ही दूंगा इसमें मैं आपको, टेंथ क्लास में भी कर चुके हो आप, सिक्स सेवेंथ वगैरह सारे ही करने पड़ेंगे। एपी से तो रेयरली क्वेश्चन आते हैं, बट क्या करें, करना पड़ता है, एनसीईआरटी में अवेलेबल है तो, नहीं होता तो मैं कराता भी नहीं आप लोगों को, है ना। हम्म, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है क्वेश्चन नंबर सिक्स, देख लीजिए आप एक बारी। If the sum of certain number of terms of AP is one one six, sum is one one six, उसने बोला S N is equals to one one six, ठीक है भाई। आगे कहानी सुन लेते हैं इसकी। कह रहा है सम इज वन वन सिक्स और फर्स्ट टर्म इज twenty five, common difference is minus three, क्योंकि twenty two minus twenty five is equals to minus three, second term minus first term. अभी अपन ने एस एन का फॉर्मूला लगाया, that is equals to N by two, two A plus N minus one into D, ठीक है।
वैल्यू डालते हैं n by two, two a plus n minus one into d, common difference is minus three. ऐसे लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे, बिल्कुल गलत है, यहाँ पे ब्रैकेट लगाना भूल जाते हो, ऐसे लगता है वो माइनस हो रही है टर्म, ठीक है ना। ये छोटी छोटी मिस्टेक मत किया करो, मैं बताता रहता हूँ साथ साथ क्या गलतियां आप लोग करते हैं। तो ये हो जाएगा एन बाई टू पचास minus three n plus three, ठीक है, उधर ले जाएंगे two hundred thirty two is equals to n fifty three minus three n. अब आप इसको सॉल्व कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये आपको खुद करना है क्योंकि बेसिकली कैलकुलेशन ही तो है, है ना, नंबर ऑफ टर्म्स निकालनी, क्वाड्रेटिक बन जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, जल्दी जल्दी लिख लो इसको फटाफट से। Question number seven is find the sum of n terms of an AP whose kth term is five k plus one. Kth term is five k plus one. बच्चों को कंफ्यूजन रहती है फिर से, बट ये क्वेश्चन बहुत आसान है, इवन टेंथ में भी बहुत आसान क्वेश्चन हुआ करता था, ये टेंथ वाले ही हैं अभी तक तो सारे। आप ऐसा कह सकते हो कि जिस बच्चे ने आर डी आर एस या कोई भी एक्स्ट्रा बुक करी, कोई भी एक्स्ट्रा बुक, मैं ये नहीं बोल रहा सिर्फ आर डी और आर एस, कोई भी एक्स्ट्रा बुक करी है तो उन्होंने ये वाले questions as a extra questions कर लिए होंगे। Question number seven, sum of n terms निकालनी है आपको, whose kth term is five k plus one. पहले डालेंगे one, five plus one that is equals to six, फिर डालेंगे टू, इलेवन आ जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन प्लस वन, फिर डालेंगे थ्री, मतलब के की वैल्यू डालते जा रहा हूँ मैं, वन डाली, टू डाली, थ्री डाली, फिर थ्री डाली तो पंद्रह और एक सोलह, यानी एपी बन गई छः ग्यारह सोलह dash dash. This is my AP. First term is six, common difference is पाँच, पहली टर्म छः है, कॉमन डिफरेंस पाँच है। एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, n by two, two a plus n minus one into d, ठीक है ना भाई। N by two, two a यानी two a plus n minus one into common difference पाँच, एन बाई टू बारह प्लस पाँच एन माइनस पाँच, बारह में से पाँच गए सात प्लस पाँच n divide by two into n, ये मेरा एस एन आ गया, बात खत्म। ये मुझे निकालना है सम ऑफ एन टर्म्स। अब आपको सम ऑफ एन टर्म्स मिल गई, आपको कुछ नहीं करना उसके बाद। अब बच्चा कहेगा सर इसका तो एग्जैक्ट आंसर नहीं है, भैया सम ऑफ एन टर्म्स पूछी है। अब एक बात बताओ तुम मुझे, सम ऑफ एन टर्म्स पूछे, sum of n terms, n के रिस्पेक्ट में तो आंसर आएगा। सम ऑफ ट्वेंटी टर्म्स पूछते तो ट्वेंटी के रिस्पेक्ट में, मतलब तब एक कॉन्स्टेंट आंसर आता है, बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर जो भी है, बट एक एस एन निकल गया अपना जो अपने को निकालने का था, बस बात खत्म। आप कॉपी कर सकते हो इसको, सिंपल सा क्वेश्चन था, कुछ नहीं है इसके अंदर। क्वेश्चन नंबर सेवन था, क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं भैया, ये भी उसी तरीके से है बट थोड़ा सा डिफरेंट है। क्वेश्चन नंबर एट, इसमें बच्चे अलग अलग तरीके से करते हैं क्वेश्चन को।
What is question number 8 said that? देखो ये क्वेश्चन तो मेरे साथ साथ ही लिख लो जो मैं करवा रहा हूँ आप लोगों को अभी, नकली हैं सारे इसलिए, असली वाले आएंगे मैं बोल जाऊंगा खुद रुकने के लिए। Question number 8 is if the sum of n terms of an AP is sum of n terms is P N plus Q N square, ये सम ऑफ एन टर्म्स है, ठीक है, पी और क्यू कांस्टेंट है, फाइंड द कॉमन डिफरेंस। यार देखो सबसे पहले आपने डाला वन, वन डाला, आपको मिल गया पी प्लस क्यू। अब एस वन का मतलब होता है sum of first term. Sum of first term क्या भाई, पहली टर्म, टर्म का सम, पहली टर्म का सम मतलब ए वन ही तो हुआ, यानी ए वन और एस वन दोनों इक्वल होते हैं, यानी ए वन मेरा आ जाता है पी प्लस क्यू, आ गया ए वन आ गया। अब मुझे निकालना है sum of two terms, S two, P into two plus Q into two का square, two P plus four Q. Sum of two terms मतलब A one plus A two, इन दोनों का sum, A one plus A two का sum is called sum of first two term, समझ रहे हो? तो इसको मैं लिख दूंगा A one plus A two is equals to two P plus four Q, ठीक है भाइयों। अभी अपन ने क्या वैल्यू डाली ए वन की, P plus Q plus A two is equals to two P plus four Q. अभी अपन इसको माइनस में लेके जाएंगे तो ए टू मेरा हो जाएगा पी प्लस थ्री क्यू, मेरा फर्स्ट सेकंड टर्म भी आ गई, फर्स्ट टर्म भी आ गई। What is your common difference, A two minus A one, that is equals to P plus three Q minus P minus Q. P से पी गया, आंसर आ गया टू क्यू, यानी कॉमन डिफरेंस मेरा कितना हो जाता है, टू क्यू हो जाता है। खत्म बात, सिंपल है क्वेश्चन, मुश्किल नहीं है अगर आप ढंग से कर रहे हो तो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 9। हाँ ये बढ़िया क्वेश्चन है, अभी इसको मेरे साथ साथ करेंगे, बट जब मैं रुकने के लिए बोलूँगा रुक जाना, फिर तब नहीं करना आगे, मतलब इसे लिख लो, है ना। चैप्टर भी बढ़िया है, लेंदी है चैप्टर है, वेटेज अच्छी रहती है, चैप्टर काफ़ी लेंदी भी है। ऐसी बात नहीं कि छोटा सा चैप्टर, इतना सा चैप्टर, इतना सा चैप्टर है, नहीं भैया बहुत बड़ा चैप्टर है, अच्छी वेटेज रहती है इसकी। और स्कूल में अगर ढंग से पढ़ेंगे तो समझ में कुछ नहीं आएगा स्कूल ढंग से पढ़ने के बाद भी स्कूल में, क्योंकि स्कूल में हम कॉन्सेप्ट पे ज़्यादा फोकस देख करते नहीं हैं। स्कूल में टीचर्स की गलतियाँ नहीं होती, बच्चे बोलते रहते हैं कि टीचर ने कराया नहीं कराया नहीं, एक्चुअली उनके ऊपर प्रेशर बहुत होता है, ऊपर से कॉपी बनाओ, ये करो वो करो, ड्रामेबाजी रहती है हर चीज़ में। तो टीचर हर बार अपना बेस्ट ही देता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। चलिए देखिए back to work, question number 9।
What is question number 9? The sum of n terms of 2 AP, sum of n terms of 2 AP is 5n plus 4 and 9n plus 6 S dash n. क्यों? Sum of n terms of 2 AP, यानी दो अलग-अलग एपी हैं, दो एपी हैं बट अलग-अलग हैं, ये चीज समझ रहे हो? एक एस एन है, एक एस डैश एन है, ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। Find the ratio of their n ratio, नहीं नहीं सम ऑफ, हाँ देखिए फर्स्ट टर्म एक एपी मैंने मान ली, एपी वन जो है मेरी वो है A one A two A three dash dash, ठीक है। एपी टू मैंने मान ली A one A two A three dash dash, इसमें कॉमन डिफरेंस मैंने मान लिया स्मॉल डी, इसमें कॉमन डिफरेंस मैंने मान लिया कैपिटल डी, ठीक है। अभी अपन एस एन का फॉर्मूला लगाते हैं, N by two two A plus N minus one into D is equals to five N plus four divided by nine N plus six, कोई दिक्कत नहीं है, divided by N by two. Number of term दोनों की सेम है, बता रहा हूं, जैसे कि उसने बोला sum of n terms of two AP, sum of n terms यानी जो अगर इसकी 50 टर्म है तो इसकी भी 50 है, ये चीज ध्यान रखना, एन सेम है दोनों का, ऐसा उसने बोला है, मैं नहीं बोल रहा हूं, क्वेश्चन बोल रहा है मैं, ठीक है ना। अभी ये अपना एन से ये कैंसिल हो गया, अभी बचा गया two A plus N minus one into D divided by two A plus N minus one into capital D is equals to five N plus four divide by nine N plus six. अब हमें रेशियो निकालनी है, अब नहीं लिखना, अब आगे नहीं लिखना। उसने बोला find the ratio of their eighteenth term, आप कह सकते हो A eighteen upon A eighteen निकालना है आपको। Ratio of their eighteen terms, अगर 18 टर्म्स की रेशियो निकालनी है तो क्या करेंगे? क्वेश्चन ये है कि 18 टर्म की रेशियो निकालनी है तो क्या करेंगे? अगर कभी भी जितनी टर्म आपको निकालनी है, पहले आप मेरी बात को सम, मतलब लर्न करेंगे, उसके बाद मैं आपको समझा रहा हूं कि क्यों हम ऐसा कर रहे हैं, ठीक है। मेरे को 18 टर्म की रेशियो निकालनी है तो आपको डबल ऑफ 18 माइनस वन पुट करना है एन को। एन को कितना पुट करना है? डबल ऑफ 18 माइनस वन। जिसकी भी रेशियो निकालनी है, ए 50 निकालनी है सपोज, तो डबल ऑफ 50 माइनस वन, ठीक है, यानी 99 पुट करेंगे। अगर बोले कि पुट, अ, रेशियो निकालनी है 17 की, तो क्या करेंगे? डबल ऑफ 17 माइनस वन। जिसकी रेशियो हमें निकालनी है उसका डबल माइनस वन आपको हमेशा पुट करना है और आगे क्वेश्चन को करना है, खत्म, इतनी सी कहानी है। तो कोई दिक्कत नहीं, डबल डाल देते हैं, double of N minus one, ये रफ में करना है। लेकिन put N is equals to, ये हो गया मेरा 35, यानी एन मैं डालूँगा 35। अब मेरी बात सुनना जरा ध्यान से जो मैं बता रहा हूं, आप एन यहां पे भी कुछ भी डाल सकते हो, यहां पे भी कुछ भी डाल सकते हो, भाई एन तो दोनों के लिए सेटिस्फाई करेगा ना, ये आपको देखना है। अच्छा क्यों डाला है 35 ये मैं बताऊंगा आपको, खाली अभी देखना है। आपने पुट कर दिया इनको 35, आपका ये टर्म हो जाती है two A plus thirty five minus one D divided by two A plus thirty five minus one D बराबर five into thirty five plus four divide by nine into thirty five plus six. Two A plus thirty four D divided by two A plus thirty four D is equals to five into thirty five पच्चीस दो सत्रह, one seventy nine total, three hundred one, एक सेकेंड, तीन सौ कितना हुआ है, तीन सौ, साढ़े तीन सौ में से पैंतीस गए, पंद्रह, तीन सौ पैंतीस, थ्री फोर्टी वन, ठीक है, सिक्स ये आ गया, ये रिड्यूस नहीं हो रहा आगे, ठीक है, इसको ऐसे छोड़ दिया मैंने। ये ऊपर से लिया two common A plus seventeen D, नीचे से लिया two common A plus seventeen D, तो आप देख सकते हो कि आपका जो रेशो आ गई वो आ गई थर्टी फाइव इंटू नाइन था ना ये, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, चार नौ तीन सत्ताईस और चार ग्यारह, ठीक तो है, तीन सौ पंद्रह, अच्छा तीन सौ पंद्रह था तो तीन सौ इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। अभी टू से टू गया, ऊपर मैं लिखूंगा A eighteen divide by capital A eighteen, बस ratio of their eighteen term निकल गई, यही हमें निकालना था, ratio of their eighteen term. आप इसे कॉपी कर सकते हो, आगे कर रहे हैं, ये पार्ट यहाँ से रह गया था ना। अब फिर मैं आपको समझाता हूँ कि क्यों हमने एन को थर्टी फाइव ही लिया, थर्टी फोर क्यों नहीं लिया, थर्टी कुछ और क्यों नहीं लिया, ये चीज ध्यान रखनी है।
देखिए सर, आपके पास जो टर्म आई थी वो थी two A plus N minus one into D divided by two A plus N minus one into D, यही थी। अच्छा, अपने को क्या लाना है, रेशियो ऑफ एटीन टर्म है ना, रेशियो निकालनी है ना एटीन टर्म की, वो कोई दिक्कत नहीं, वो बाद में निकाल लेंगे, सुनते रहिए ध्यान से। एटीन टर्म मतलब ए प्लस सेवनटीन डी, और इसका मतलब भी यही हुआ ए प्लस सेवनटीन डी, यही है, यही आपको निकालना है, कोई दिक्कत तो नहीं है। मैंने क्या किया, मुझे चाहिए ए, टू ए नहीं चाहिए, मुझे टू ए नहीं चाहिए, ए चाहिए। टू को ले लिया कॉमन, ए प्लस इसके पास तो टू नहीं है, डिवाइड होगा टू से। अच्छा, इसके पास भी टू नहीं है, डिवाइड होगा टू से, है ना। अब मैं कह सकता हूं ए तो मुझे मिल गया, बट यहां पे मेरे को क्या लाना है, सेवनटीन, यानी कह सकता हूं n minus one divide by two is equal to सत्रह। तो क्या किया मैंने, मैंने किया n minus one is equals to thirty four और इधर लेके गया, या फिर आप ये भी कह सकते हो टू इंटू सेवनटीन, और यहां पे आपने कर दिया two into seventeen minus one that is equals to thirty five. ये यानी आप ये भी कह सकते हो, मैंने क्या था, ओहो प्लस वन, मैंने क्या था double of double of eighteen minus one, ठीक है ना, वो भी थर्टी फाइव होता है, या फिर डबल ऑफ एक कम माई प्लस वन, बात तो वही है, कैसे भी घुमा लो, एक ही चीज पड़ने वाली है। तो आना आपका वही है, कहने का मतलब है थर्टी फाइव आपका कब आएगा, जब double of eighteen minus one put करेंगे रेशियो के अकॉर्डिंग। अब आप कोई भी रेशियो रख लो, कोई भी केस रख लो, कोई भी जिसमें सत्रह टर्म का निकालना हो, बीस का निकालना हो, पचास का निकालना हो, सौ का निकालना हो, उस हर एक केस में आप क्या डालोगे, n minus one divide by two equal to मान लो पचास का कॉम, यहाँ पे पचास लाना है, यानी एक इक्यावन की रेशियो निकालनी है, तो क्या हो जाएगा ये n minus one is equal to hundred और hundred plus one is equals to एक सौ एक, ठीक है। और मैं आपको क्या कह रहा था, इक्यावन का डबल माइनस वन पुट कर दो, आया कितना एक सौ एक। तो बात तो वही है ना, आपको इस चीज को समझना है कि हमेशा double of n minus one put क्यों करते हैं, ताकि अपना ये वाला पार्ट ये बन सके जो आपको बनाना है सत्रह, तो इस वजह से double of n minus one put किया जाता है, या फिर डबल ऑफ एक नंबर कम जितना आपको चाहिए प्लस वन, बात वहीं पढ़नी है, कैसे भी कर सकते हो, double of n minus one ज्यादा आसान है, मैं तो उससे करवाता हूं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं सर, वो लिखने वाला कुछ नहीं था उसके अंदर। ऐसा एक क्वेश्चन और आएगा, अभी क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं sir. If the sum of first p term of an AP is equals to sum of first q terms, sum of first p terms is equals to sum of first q terms, find the sum of first p plus q terms. Sum of first p plus q terms निकालनी है आपको, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए sum of first p plus q term का मतलब हो गया p plus q by two, two a plus p plus q minus one d, ये आपको निकालना है।
यहीं से आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप इस, इसको देखिए, आपको जो चीज़ गिवन है आप उसको रखते हैं पहले। P by two, two A plus N minus one into D, Q by two, two A plus N मतलब यहाँ पे पी था और यहाँ पे क्या है Q minus one into D. इसको रखते हैं आगे, ठीक है। पी बाई टू, टू से टू तो कट गया अपना, है ना, तो two A P plus P D P minus one plus two A Q is equals to में two A Q, two A Q plus Q D Q minus one, ठीक है। अभी अपन क्या करेंगे, two A P minus two A Q, two A P minus two A Q minus में ले गए, is equals to Q D Q minus one minus P D P minus one, ठीक है ना, ये आ गया। आपने क्या किया, two A P minus two A Q और यहाँ पे आपने क्यू डी ले लिया, डी लिया कॉमन, क्या हो जाएगा Q square minus Q minus P square plus P, D common लिया ना भाई, यहां से आ रहा है two A common, P minus Q, ठीक है। अभी अगर मैं, अगर मैं देखूं, मैं एक काम करता हूं, मैंने देखा माइनस पी स्क्वायर और ये है और पी माइनस क्यू, एक काम करते हैं क्यू स्क्वायर वाले इसको एक साथ लिखते हैं, Q square minus P square और प्लस पी माइनस क्यू, इसको एक यहीं लिख रहता हूँ, ठीक है भाई, ठीक है। आगे देखिए एक बारी कॉपी कर लो पहले जितना ये हुआ है। मैं मतलब सिर्फ और सिर्फ सिंप्लीफाई करने के अलावा कुछ नहीं कर रहा, और सिंप्लीफाई करने के अलावा आपको भी कुछ नहीं करना है। आपकी टू ए की वैल्यू निकलेगी, आप यहाँ पुट कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। टारगेट यही है मेरा। अभी और सिंप्लीफाई होगा मैं करूंगा इसको, ठीक है ना, पहले लिख लो आप। देखो ये टर्म है लास्ट में, है ना। अपन ने क्या किया, इन दोनों में से नेगेटिव कॉमन ले लिया, फायदा क्या होगा, P square minus Q square बनेगा, फायदा ये होगा, ठीक है। अब एक काम करते हैं, इसमें से फिर से इसको फॉर्मूला लगाते हैं पी माइनस क्यू और पी प्लस क्यू। आपने क्या किया, two A P minus Q, P minus Q को लिया बाहर, ये, ये कैंसिल, यानी टू ए जो है वो किसके इक्वल है, डी इंटू माइनस ही कॉमन ले लेते हैं यार, p plus Q minus one इसके बराबर है, ठीक है। आपने एस एन में वैल्यू डाल दी, एस पी क्यू का फॉर्मूला था आपके पास, P Q by two, two A plus P plus Q minus one into D, P Q by two, two A की वैल्यू क्या है, minus D P plus Q minus one, ये कट गया, जीरो आ गया, यानी जीरो है। Sum of first P, P plus Q terms कितनी है, जीरो है, बात खत्म। ये क्वेश्चन था आपका, बताओ क्या मुश्किल क्वेश्चन है भाई। क्वेश्चन नंबर इलेवन करने वाले हैं इसके बाद, यार ये बढ़िया क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार पेपर में आया, ठीक है, आसान है बट लेंदी बहुत है। देखो, sum of first p terms, sum of first q terms and sum of first r terms of an AP is A, B and C, ये दिया हुआ है। Respectively prove that, prove करना है आपको A by P Q minus R plus B upon Q R minus P plus C upon R P minus Q is equal to zero. ये हमें प्रूव करना है। अब देखो एक चीज और क्लियर है, हम्म, sum of first p terms is equals to small a, sum of first q terms is equals to small b and sum of first r term is small c. A by q, q minus r, ये सब हमें चाहिए। मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ, एस पी को मैं कह सकता हूँ p by two, two capital A plus p minus one into capital D. भाई स्मॉल ए आप नहीं लेट कर सकते क्योंकि स्मॉल ए ऑलरेडी गिवन है, ठीक है ना। और ये हो गया मेरा ए। अब मेरे को चाहिए A by Q, A by Q चाहिए, ए बाई पी चाहिए, ए बाई पी चाहिए। पी को मैं ले गया डिवाइड में, one by two, two A plus P minus one into capital D is equals to A by Q, A by P. चलो ठीक है भाई, ये मिल गया। अब मुझे क्या चाहिए, Q minus R, multiply both side Q minus R, multiply both sides Q minus R. आपने कर दिया मल्टीप्लाई, ये क्या हो जाएगा, Q minus R by two into two A plus P minus one into D is equals to A by P into में क्यू माइनस आर। ये हो गया।
ऐसे रहने देंगे आप इसको, आप इसको छेड़ेंगे नहीं, ठीक है। अगले पेज पे आते हैं, एस क्यू निकालते हैं। S Q is equals to small b Q by two, two A plus Q minus one into D is equals to B, one by two, two A plus Q minus one into D, B by Q हो गया। तो मैं कह सकता हूं one by two, two A plus, oh sorry, multiply both side R minus P, R minus P multiply कर देंगे भाई, एक साइड तो मिल जाएगी ना, multiply both side R minus P. अच्छा एक चीज ध्यान रखनी, प्रूफ को देखते हुए चलना है, हवा में तीर नहीं मारोगे, प्रूफ को देखते हुए चलोगे, काम को देखते हुए करोगे, हवा में तीर मार दोगे गलती कर दोगे, पहले बता दूं। आर माइनस पी रखा, उसके बाद सारा काम हो गया भैया, दोनों तरफ आ गई ना मेरी term, Q minus one into D और equal to B by Q R minus P, खत्म बात। ये आ गई इक्वेशन नंबर सेकंड, ये आ गई इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है। और थर्ड है निकालनी है अभी हमारे को, एस क्यू एस आर बराबर C R by two, two A plus R minus one into D is equals to C. तो one by two, two A plus R minus one into D C by R, multiply both side P minus Q, क्योंकि मुझे अकॉर्डिंग टू द प्रूफ हमें चाहिए P minus Q. Multiply both side, देखो मेरे पास तो नीचे जगह नहीं है, आप नीचे लिखेंगे, multiply both side P minus Q, खत्म बात। क्या हो जाएगा ये, P minus Q upon two, two A plus R minus one into D is equals to C by R P minus Q, खत्म बात। Equation number third, adding one two three, क्यों एडिंग वन टू थ्री भैया, हमारे को ये टर्म चाहिए और इक्वल टू में आना चाहिए जीरो, अरे वो लास्ट में आ जाएगा, क्या दिक्कत है, समझ में आ रही बात, वो लास्ट में जीरो आ जाएगा। हमें क्या करना है, सिर्फ ऐड करना है और वैल्यू डालनी है, तो अपन वैल्यू डाल देते हैं एडिंग वन टू थ्री। जिसने नहीं लिखा अभी दिखा दूंगा, दो मिनट रुक जाओ। मैं लिखा एडिंग वन टू एंड थ्री, ये नहीं दिख रही होगी statement, adding one two and three. तो भैया हमारा फर्स्ट टर्म थी Q minus R by two, two A plus P minus one into D plus R minus P by two, two A plus Q minus one into D plus P minus Q by two, two A plus R minus one into D is equal to A by P Q minus R plus B by Q R minus P plus C by R P minus Q. ये आ गई टर्म्स, आ गई ना। अब सुनना मेरी बात जरा ध्यान से।
Q minus R by two, two A P plus P minus one वगैरह वगैरह, ये आपको करना है। इसमें करना कोई बड़ा चैलेंज नहीं है। आपको इस पार्ट को जीरो लाना है, यानी इसको मल्टीप्लाई करना है। आधे से ज्यादा बच्चे पता क्या कहते हैं, सर ये कट तो जाना ही है, इसको डायरेक्ट लिख देते हैं जीरो, इतना बड़ा कौन कैलकुलेट करे। अरे भाई टीचर ना बेवकूफ़ नहीं है, टीचर को बेवकूफ़ मत समझो। टीचर को पता है तुम्हें इससे कच, इससे कटने को बचने से बच रहे हो, आप काटने से बच रहे हो। टीचर क्या करेगा, काट के जीरो ही दे देगा आपको, कहेगा जाओ भाई, आपने भी काट के जीरो लिख दिया डायरेक्ट। टीचर कहेगा मैं भी जीरो लिख देता हूँ, कोई दिक्कत तो है नहीं। तो जब आता है तो कर लो, थोड़ा लेंदी है ये मैं मानता हूँ, बट क्वेश्चन आसान है। है क्या क्वेश्चन में, है क्या क्वेश्चन में भाई, ए डी कॉमन डिफरेंस यही सब तो है, मुश्किल क्या है इसमें, कुछ भी नहीं। आपने वैल्यू डाली, आप यहाँ पे ऐसी रहने दो इसको Q minus R by two. देखो इस पार्ट को जीरो लाना है मेरे को, इस पूरे पार्ट को, इसको मैं नहीं लिखूंगा क्योंकि मेरे पास जगह भी कम है। Two A plus P D minus D plus R minus P by two, two A plus P Q D minus Q minus D plus P minus Q by two, two A plus R D minus D, ये हमें इक्वल टू में ये दिया हुआ है, ठीक है। अपन अब मल्टीप्लाई करेंगे, देखो टू तो सबके साथ है, वन बाई टू लिख देते हैं इसको कॉमन। क्यू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं पहले, तो क्या हो जाएगा two A Q plus P Q D minus Q D minus R वाले पार्ट को लिख रहा हूं, minus two A R minus P R D plus R D, फिर आ गया प्लस बीच में, देखते रहो जरा। अब आप लिखेंगे टू ए आर, फिर लिखेंगे plus Q R D, Q R D minus R D, ठीक है। उसके बाद minus two A P plus P Q D, plus नहीं होगा ये माइनस होगा, पी क्यू डी माइनस, हाँ ठीक है माइनस होगा, ये वाला प्लस होगा, plus P D plus two A P, two A P plus P R D minus P D, ठीक है ना, minus two A Q minus Q R D plus Q D, ये टर्म्स आ गई। ये सारा कट कुटा के जीरो आना चाहिए मेरा, देखो जीरो आएगा।
टू ए क्यू से टू ए क्यू कैंसिल, ये देखो ये प्लस टू ए क्यू है और ये माइनस टू ए क्यू है, कैंसिल दोनों, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को। अगला देखना, plus P Q D, plus P Q D से, प्लस पी क्यू डी से माइनस पी क्यू डी मिलना चाहिए मेरे को, ढूंढते minus P Q D, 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 cancel, ये भी कैंसिल हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं है। अभी देखो Q D, Q D, Q D, Q D और यहाँ पे होना चाहिए Q D, Q D, minus Q D plus Q D, ये भी कैंसिल हो गया, ठीक है। आराम आराम से, जल्दी मचाओगे गलती कर दोगे। Two A R minus two A R plus two A R, minus P R D minus P R D, minus P R D से प्लस पी आर डी गया, प्लस पी आर डी गया, देखो गया ना, सारे कटते जाएंगे सारे। प्लस आर डी से माइनस आर डी गया, देखो प्लस आर डी से माइनस आर डी गया, गया नहीं गया। क्यू आर डी से माइनस क्यू आर डी गया, प्लस पी डी से माइनस पी डी गया, बचा क्या, टू ए पी बच रहा है, अरे यार माइनस टू ए पी को गलती से मैंने इसके साथ काटना था, इसके साथ काट देता हूँ, और टू ए आर को टू ए आर के साथ मैंने काट दिया था, और माइनस टू ए क्यू को two A Q, two A Q, two A Q, ये रहा, ये पहला वाला कटना था, पता नहीं किसके साथ काट दिया मैंने, ये गलती कर दी थोड़ी सी छोटी सी, बट कोई नहीं, सारी टर्म्स कट रही हैं, रिड्यूस होंगी, ठीक है। तो आप भी देख सकते हो रिड्यूस हो जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है, आपका आंसर आ जाएगा, कॉपी कर सकते हो आप इसे फटाफट से, ठीक है। आगे चल रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन लेंदी था भाई बहुत ज़्यादा, मैं पहले ही बोल रहा हूँ आपको। ये ये क्वेश्चन नंबर बारह जो है ना वो रेशियो ऑफ एटीन टर्म वाला था ना, वैसे ही है, पहले आप इसे लिख लो फिर मैं बताता हूँ। देखो question number twelve, the ratio of sum of m terms, the ratio of sum of m terms to ratio of n terms is m square by n square. Find the ratio of their mth term and nth term. भैया उसने बोला है कि The ratio of sum of n terms and n terms, ratio of m terms of n and n terms, जैसे रेशो, रेशो ऑफ 50 टर्म और रेशो ऑफ 52 टर्म ऑफ एन एपी, मतलब एपी एक ही है इस बार, ए और कॉमन डिफरेंस में कोई चेंज नहीं आएगा, ए और कॉमन डिफरेंस वही रहेंगे। तो एस एम का formula m by two, two A plus m minus one into D, भाई ए और कॉमन डिफरेंस सेम है, divided by n by two, two A plus n minus one into D. मैं पहले ही बोल रहा हूँ ए और कॉमन डिफरेंस सेम है, नंबर ऑफ टर्म्स इस बार अलग हुई है, पिछली बार नंबर ऑफ टर्म सेम थी, ये कैंसिल हो गया, ठीक है, बचा गया two A plus m minus one into D divide by two A plus n minus one into D. अब आपको एक चीज क्लियर है कि जिसकी रेशियो हमें निकालनी है, रेशियो हमें निकालनी है एम टर्म की और एन टर्म की, तो एम की जगह पे जगह के लिए क्या पुट करना है, टू एम माइनस वन, और एन की जगह के लिए क्या पुट करना है, टू एन माइनस वन। तो आप कहेंगे put m is equals to, put m is equals to two m minus one, put m is equals to two m minus one, आपने वैल्यू डाली टू ए प्लस एम की जगह पे आपने डाला टू एम माइनस वन, ये एम की जगह पे डाला है, माइनस वन तो आई लगा देंगे, divided by two A plus two n minus one minus one D, M की जगह पे क्या डाला और एन की जगह पे two n minus one, two m minus one divide by two n minus one, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करेंगे, पहले आप इसे लिख लो, सिंप्लीफाई करेंगे अपनी रेशियो आ जाएगी। तो बेसिकली हमें पता होना चाहिए हमें पुट क्या करना है, हमें सब आ जाएगा, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बच्चा कहेगा सर एम जो है वो double of m minus one के इक्वल कैसे हो सकता है, कोई ना कोई पर्टिकुलर वैल्यू जो होगी उसके इक्वल, जैसे वन डालोगे जब आप, एम अगर आपका वन होगा वन, तो आपका ये भी वन ही आएगा, मतलब टू एम माइनस वन भी वन ही आएगा, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि वन ही हो, कुछ और टर्म भी हो सकती है। देखो two A plus two m minus two D divided by two A plus two n minus two D is equals to two m minus one और टू एन माइनस वन। ऊपर से टू कॉमन पूरे में से, तो a plus m minus one into D, क्योंकि इसमें से कॉमन आएगा तो एम माइनस वन बचेगा, यहाँ से भी कॉमन आएगा, और हर बार ये कॉमन आना ही है यार, हमें जो प्रूव करना था वो भी हमारा हो गया। टू से टू कटा ए एम और ये आ गया ए एन, खत्म सर, हो गया प्रूफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन करेंगे, बहुत आसान क्वेश्चन है।
देखिए sir question number 13, question number 13 कहता है sum of n terms of N A P is, sum of n terms of N A P is three n square plus five n, its mth term is 164, find the value of m. भाई एस वन थ्री इंटू वन का स्क्वायर प्लस फाइव इंटू वन, ये आ गया 8। ये एस वन मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, फर्स्ट टर्म होती है, पहले डिस्कस कर चुका हूँ ऑलरेडी। 2 डाला इनकी जगह पे, थ्री इंटू टू का square plus five into two, twelve plus ten twenty two. S two को हम बोल सकते हैं A one plus A two, first term plus second term. First term कितनी है, 8 है, तो ए टू कितना आ गया 14, ठीक है ना। फर्स्ट टर्म मेरी 8 है और मेरी जो सेकंड टर्म है वो ये है, कॉमन डिफरेंस जो है वो मेरा 6 आ गया। एम एच टर्म का फॉर्मूला क्या होता है, A M is equals to A plus M minus one into D. M A term आपको 164 दी हुई है, फर्स्ट टर्म आपकी 22 है, एम आपको निकालना है, कॉमन डिफरेंस आपका 6 है, माइनस में जाएगा 2, 6 में से 2 गए 4, 142 is equals to M minus one into चार, दो एक तीन चार सात। ये फ्रैक्शन में कैसे आ रहा है, थ्री एन स्क्वायर प्लस ये है। Find the value of m and its mth term is 164, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हम्म, sum of n terms of NAP is this, okay. हम्म, दो छः में से दो तीन चार और एक सात। Find the value of m, m to AP is three n square plus five n and its mth term is 164, ये भी ठीक है। एस एन का आपने फॉर्मूला लगा दिया, डी की वैल्यू 6 आई, डी 6 आ रहा है। फर्स्ट टर्म आपकी आई 3 और 5 8, 8 आ रही है। अरे फर्स्ट टर्म मैंने 22 डाल दी गलती से, जबकि 8 आ रही है फर्स्ट टर्म। और 22 सोच के क्या डाली मैंने, मैंने ये वाला 22 देख लिया शायद, हाँ। माइनस में लेके गए तो ये हो जाएगा 14 में से 8 गए तो 152, आ, 8 और 2 6, 156, 7 5 12, अब ये कटेगा पूरा, सिक्स वन ज़ा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, तो एम बराबर twenty seven, twenty seven term होगी हमारी एम। हम्म, हाँ कॉपी कर लो फटाफट से, बेमतलब में छोटी सी मिस्टेक से क्वेश्चन इतना गलत हो जाता है, देख रहे हो। क्वेश्चन नंबर 14 करेंगे, बढ़िया क्वेश्चन है भाई, एग्जाम में आ रखा है क्वेश्चन नंबर 14 कई बार, दो नंबर में आएगा वैसे तो, अब पहले तो आते नहीं थे दो नंबर के क्वेश्चन, पहले आते थे एक चार छः, अब ये एक दो चार छः ये पैटर्न हो गया, तो एक दो चार छः के क्वेश्चन आते हैं, चार मार्क्स का भी आता है, छः का भी आता है। पंद्रह तक करेंगे आज हम, चौदह पंद्रह देखते हैं, सोलह भी कर ही लेंगे, हम्म, तीन क्वेश्चन कर लेंगे आराम से। देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है मेरा, insert five number between eight and twenty six, eight और ट्वेंटी सिक्स के बीच में पाँच नंबर होने चाहिए, ठीक है ना। तो कहता है कि such that the resulting sequence in AP, जो रिजल्टिंग सीक्वेंस आए वो एपी में आए। ये ए वन होगा, ये ए टू होगा, ये ए थ्री होगा, ये ए फोर होगा, ये ए फाइव होगा, ये ए सिक्स और ये ए सेवन। आपके फर्स्ट टर्म है, आपके पास सेवन टर्म है, A seven is equals to A plus six D, मतलब बेवकूफ बनाया लिटरली, ठीक है, कर सकते थे हम इस क्वेश्चन को बड़े आराम से। Twenty six is equals to eight plus six D, सोलह में से आठ गए अट्ठारह, तो डी मेरा कितना आ गया तीन, कॉमन डिफरेंस आ गया। फर्स्ट टर्म आपके पास ये है, डी तीन है, तो अगली टर्म क्या होगी, आठ के बाद ग्यारह, फोर्टीन, सेवनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी सिक्स, ये पांच डिजिट्स निकालनी थी, बड़े आराम से निकल गई, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं फटाफट से। देखो नेक्स्ट से पहले उसके बाद वाला क्वेश्चन कराया था, इससे थोड़ा सा सिमिलर है। देखो इससे थोड़ा थोड़ा ना मिलता जुलता क्वेश्चन है, तो पहले मैं सिक्सटीन्थ करा देता हूँ, फिर सेवनटीन्थ कराऊंगा। कह रहा है वन और थर्टी वन के बीच में ना ऐसे एम नंबर्स हैं। यार देखो जब मेरे इसमें बीच में पांच नंबर थे तो इसका नंबर आया था सातवां, क्यों, पांच टर्म ये, छठी ये और एक ये सातवीं, यानी ये टर्म जो है ना indirectly A M plus two है, ये चीज समझ लो।
और ये तो फर्स्ट टर्म है ही, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। इसके लिए चैलेंज होता है, ये एम टर्म्स हो गई, एक एक्स्ट्रा और एक ही एक्स्ट्रा, ठीक है, तो एम प्लस टू। अब उसने क्या बोला है कि ये एपी में ratio of seventh term to m minus one term, यार देखो ध्यान से समझना, ratio of seventh and m minus one term, यार रेशियो ऑफ सेवेंथ टर्म क्या होगी? अगर मैं सातवीं टर्म बोलूं इसके बीच की, उसने बोला ये जो बीच का सीक्वेंस है ना ये एपी में, अगर मैं सातवीं टर्म बोलूं बीच की, इसको भूल जाऊं तो एक दो तीन चार पांच से अगर सातवीं बोलूं तो होगी क्या एक्चुअली वो आठवीं टर्म, इस पूरे सीक्वेंस की एट्थ टर्म, हाँ है ना। तो अगर आप बोलोगे, आप बोलोगे A seven, ratio of A seven that is the eighth term, eighth term of complete sequence one to thirty one, भाई एक से लेकर इकतीस के बीच में वो कहलाएगी आठवीं टर्म, नंबर होगा उसका आठवां, लेकिन एक्चुअली उसने बोला है इसके बीच में जो सातवीं टर्म है ना, अगर इसके बीच में आप तीसरी टर्म देखो, एक दो तीन तीसरी, लेकिन एक्चुअली में कौन सी है वो चौथी, एक दो तीन चार, एक एक्स्ट्रा, अगर इसके बीच में तीसरी है तो उसने बोला जो बीच वाला सीक्वेंस है ना वो एपी में है, तो क्या हुआ अगर ये दोनों आ जाएंगे तब भी एपी में रहेगा, अगर बीच वाला सीक्वेंस एपी में है ये दोनों आ जाएंगे तब भी एपी में, ऐसा उसने बोला है। तो अगर आप सेवेंथ टर्म देख रहे हो तो that is the eighth term of complete sequence one to thirty one, एक से लेकर इकतीस में वो एट्थ टर्म होगी, डिवाइडेड बाय इसकी बात करें that is the mth term, क्योंकि भाई इससे एक ज्यादा, मैंने आपको ये बोला ना इससे एक ज्यादा, the mth term of complete sequence one to thirty one. आपने क्या करा, A eight divided by A M minus one, sorry A plus seven D upon A plus M minus one into D. मतलब इस क्वेश्चन में सिर्फ भाषा का खेल खेला उन्होंने हमारे साथ, लैंग्वेज का खेल खेला है। जो बच्चा इस लैंग्वेज को समझ लेगा उसके लिए तो क्वेश्चन बड़ा आसान से हो जाएगा। जिस बच्चे ने ये लैंग्वेज को नहीं समझा, क्वेश्चन को नहीं समझा, ध्यान से नहीं पढ़ा, उसके लिए क्वेश्चन बहुत मुश्किल है। और आसान है क्वेश्चन, लिटरली आपके सामने है। करना क्या, वैल्यू डालनी है। ए की वैल्यू बचपन में क्या थी, ए की वैल्यू बचपन में थी वन प्लस सेवेंटी। अच्छा इसने कोई रेशियो दे रखी है इसकी कितनी, हाँ फाइव बाई नाइन है, कहता है इसकी रेशियो जो है फाइव बाई नाइन है, upon one plus M minus one into D. ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं। अब मैं इसको कैलकुलेट करूंगा, पहले आप इतना लिख लो फिर उसके बाद करूंगा। हमारे पास ये भी दिया हुआ है एम प्लस टू डी, यहाँ से भी रेशियो, यहाँ से भी एक इक्वेशन आएगी।
देखो। क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। अभी इसको एक साइड ले जाते हैं, five m minus one d minus sixty three d is equals to चार। डी लिया common, five m minus five minus sixty three is equals to चार, ये हो गया minus sixty seven, five m और ये डी, कोई दिक्कत नहीं है, इसको ऐसे रहने दो इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान के। अपने पास दे रखी थी थर्टी वन जो है, a m plus two is equals to thirty one, तो thirty one is equals to a plus m plus two minus one d, thirty one is equals to one plus m plus one d. यहाँ से आपने निकाल लिया एम प्लस वन डी जो है वो किसके इक्वल है, वो है थर्टी के। M plus one d thirty हो गया मेरा, ठीक है ना। अगर एम प्लस वन मेरा थर्टी है, अब मैं क्या करूंगा, डी मेरा आ गया thirty upon m plus one. इस वैल्यू को आप यहाँ डालेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन, क्वाड्रेटिक नहीं नॉर्मल इक्वेशन बनेगी, मैं करके दिखाता हूँ, पहले इतना लिख लो, प्रॉपर इक्वेशन बनेगी, आप लिखो पहले से फटाफट से। मेन पार्ट है एम निकालना, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ रखा है चार मार्क्स का।
वैल्यू डाल देते हैं। Five m minus sixty seven और डी की वैल्यू डाल दी thirty upon m plus one is equal to four. हाँ, डेढ़ सौ एम माइनस अठारह उन्नीस बीस वन है ये, divide by m plus one equal to four. तो four m plus one multiply करके और चार को यहाँ से उधर लेके जाएँगे, one fifty m plus four m is equals to two zero one zero four, दो हज़ार चौदह, एक सौ चौवन एम, इसको डिवाइड में ले जाके कैलकुलेट कर देना भैया, ये आपका आंसर आ जाएगा। देखते हैं कितना आ जाए, कितने पर आता है ये। चलो तुम लिख लो इतने। हम्म, देखिए एक बारी कैलकुलेशन में देख लेना, उसकी कैलकुलेशन में मुझे थोड़ी गड़बड़ लग रही है, बट ठीक है, प्लस माइनस है, आप लोग खुद कर लेना एक बारी, आपका आंसर पक्का आ जाएगा प्लस माइनस से। क्वेश्चन नंबर पंद्रह is very very important question. अगर मुझसे कोई पूछे इस एक्सरसाइज में सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है, तो मैं बोलूँगा सर क्वेश्चन नंबर पंद्रह इस एक्सरसाइज का, not for this chapter. This is the question number fifteen which is very very important question for this chapter, oh sorry this exercise. Question क्या कहता है समझ लेते हैं। कहता है if this part, if this part is the arithmetic mean, ये अर्थमेटिक मीन है बिटवीन ए एंड बी। यार देखो, कहने का मतलब है दो टर्म है ए और बी, उनके बीच में कोई टर्म आ रही है जो कि इसके बराबर है, उसका अर्थमेटिक मीन है। अर्थमेटिक मीन का तरीका बताया, क्या बताया था मैंने आपको, बताया था जो लास्ट वाली दो टर्म्स हैं उनका सम कर दो, डिवाइड बाय टू कर दो, इन दोनों का सम कर दो, डिवाइड बाय टू कर दो। कहता है तो एन की वैल्यू निकालनी है, कुछ नहीं करना आपको, सिर्फ और सिर्फ एन की वैल्यू निकालनी है, ये उसने बोला है। मैं एक काम करता हूँ, क्रॉस मल्टीप्लाई करके एन की वैल्यू निकालने की कोशिश करता हूँ।
ठीक है, एन माइनस वन है, एन प्लस वन है, माइनस वन है यार, एक तो मेरी आईसाइट बड़ी वीक है, चश्मा नहीं पहनता मैं। हम्म, अब मल्टीप्लाई कर देते हैं, ए को इस पूरे के साथ और बी को भी इस पूरे के साथ। ठीक है, ए को इससे करेंगे तो ए की power n plus A B raise to the power n minus one plus A की power n minus one plus B की पावर एन। कैसे? इन दोनों में बेस सेम था, पावर ऐड हो गई, इन दोनों में बेस सेम था, पावर ऐड हो गई, तो आपका ये टर्म बच जाएगा। ठीक है, पहले आप इतना कॉपी कर लो, फिर उसके बाद हम आगे करते हैं। ए एन को मैं माइनस में लेके जाऊंगा, खाली एक ए एन बचेगा, बी एन को मैं माइनस में लेके जाऊंगा, खाली एक बी एन बचेगा, दो में से एक कम हो जाएगा। ठीक है, पहले लिख लो आराम से। देखो माइनस में लेके गए, बचा A N plus B N minus, दोनों टर्म को भी उठा के ले आया मैं, जो बची हुई थी ना उधर की साइड। आप एक काम करो, इसको और इसको एक साथ लिखो पहले। इन दोनों में से मैंने कॉमन लिया ए की पावर एन माइनस वन, एक टर्म कम, ए की पावर एन माइनस वन। भाई इधर एन है ना, तो एन माइनस वन तो कॉमन आ जाएगा, तो बचेगा क्या ए, क्योंकि अगर ये 50 थी, एन अगर 50 था तो ये 49 था, 49 कॉमन आएगा तो हमेशा ए की पावर 1 बचेगा, समझ रहे हो। अगर ये ए की पावर 50 था तो ये ए की पावर 49 है, ए की पावर 49 को लिया कॉमन, बचा क्या ए माइनस बी प्लस, इसमें से ले लिया बी की power n minus one common, बचा क्या बी माइनस ए, दोनों में से नेगेटिव कॉमन ले लिया, ए माइनस बी को कॉमन ले लिया, ये चला गया डिवाइड में, या आइदर और भी कह सकते हो, either this part equal to zero, तो ए बराबर बी जो कि हमारा है नहीं, ठीक है, और ए की power n minus one minus B की power n minus one equal to zero, इसको लेके गए वहां पे प्लस में, मैं करके दिखा रहा हूँ अभी आपको अगले पेज पे, फिर कॉपी कर लेना आराम से। तो ए की power n minus one is equals to B की पावर एन माइनस वन, इसको लेके गए डिवाइड में, Equal to one, A by B raise to the power n minus one is equals to A by B की पावर जीरो। क्यों भैया ए की ए बाई बाई बी की पावर जीरो क्यों? बेस सेम होंगे तभी तो पावर इक्वल कर पाऊंगा। Therefore n minus one equal to zero, therefore n बराबर वन। ये मेरा आंसर आ गया। आई बात समझ में? कॉपी कर सकते हो आप इसे। तो क्वेश्चन सिंपल है, ध्यान से करना है, कॉपी कर लो आराम से। चलो ठीक है, इतना पढ़ के आना नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में आप लोगों से मिलेंगे, इतना पढ़ के आएंगे और नेक्स्ट क्लास में आगे क्वेश्चन करेंगे। Bye bye, see you, tata, good night, शबा खैर, शुभ रात्रि, सायोनारा, टिंग टॉक।